नमस्कार दोस्तों, Techno Suraj HD चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आपने कभी सोचा है कि एप्पल के फ़ोन में एक्सटर्नल स्टोरेज का ऑप्शन क्यों नहीं होता है? इसके पीछे दो रीज़न है। तो रीज़न जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक देखते रहिए। चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि जब भी वीडियो अपलोड करो आपको नोटिफिकेशन मिस ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
सब्सक्राइब कीजिए Techno Suraj HD चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
जब आप iPhone 13 प्रो 128 जीबी वाले ख़रीदते हैं तो आपको पे करना होता है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़। लेकिन दोस्तों, आपको वही iPhone 13 प्रो ख़रीदना होता है टू फिफ्टी सिक्स जी बी वाले, तो आपको पे करने होते हैं वन लाख थर्टी थाउजेंड रुपीज़। यानी कि आपको एक्स्ट्रा 128 जीबी स्टोरेज के लिए आपको देना पड़ रहा है दस हज़ार रुपया का एक्स्ट्रा। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको जानकर शौक होगा कि वन ट्वेंटी एट जी बी का माइक्रो SD card का प्राइस है मात्र बारह सौ रुपये। तो ये एप्पल अपने मोबाइल फ़ोन में एक्सटर्नल SD card लगाने का ऑप्शन क्यों नहीं देती? क्या ये पब्लिक को चुना लगा रही है या फिर बात कुछ और है? और आपको तो पता ही होगा, जो इंटरनल स्टोरेज होता है वो फ़ोन के अंदर ही होता है, इसीलिए ये थोड़ा फास्ट चलती है। और जो एक्सटर्नल स्टोरेज होता है ये इंटरनल स्टोरेज के मुकाबले थोड़ा स्लो चलता है। तो ये बात एप्पल को पता है। और अगर आप अपने फ़ोन में सस्ते वाले SD card का यूज़ करोगे तो आपका फ़ोन स्लो होगा और इससे एप्पल का नाम ही ख़राब होगा। और इसकी दूसरी रीज़न ये है कि फ़ायदा सीधा एप्पल को हो रही है, जो कि एक्स्ट्रा दस हज़ार रुपया उसकी पॉकेट में डायरेक्ट जा रहा है। तो दोस्तों, ये था दो रीज़न जिसके कारण एप्पल फ़ोन में एक्सटर्नल स्टोरेज का ऑप्शन नहीं होता है। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट करना ना भूलें, क्योंकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। तो मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।